Hello students, how are you? Students, आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ पाठ पंद्रह, बिशन की दिलेरी। बच्चों, ये कहानी बच्चे के ऊपर है, बिशन के ऊपर, कि वो अपनी दिलेरी कैसे दिखाता है। चलिए चैप्टर को पढ़ते हैं। सुबह का समय था, पहाड़ों के पीछे सूरज झांक रहा था। दस वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल फॉर्म के हाउस जाता था और उनकी बीवी से, उनकी पत्नी से पढ़ाई करता था, उनसे पढ़ता था। फार्म से लगे खेत और बाग और में छिड़काव हो रहा था कीटनाशक दवाई का। बहुत तड़के काम शुरू हो जाता था। बिशन पगडंडी से अभी सड़क तक जा ही रहा था कि उसे गोली की आवाज़ सुनाई दी। उसने इधर उधर देखा तो उसे कोई दिखाई नहीं दिया। कुछ देर चला कि कुछ देर आगे चला कि फिर से गोली चलने की बात सुनाई दी। इस बार एक नहीं, दो गोली, दो तीन गोलियों एक साथ चली थी। दो तीन गोलियां एक साथ चली थी। गोलियों की आवाज़ से पूरी घाटी गूंज गई। पंछी घबरा गए, आसमान में गोल गोल चक्र काटने लगे। बिशन सहमकर पेड़ों के पीछे छिप कर खड़ा हो गया। बिशन जहाँ खड़ा था वहीं चुपचाप खड़ा रहा। उसने वहाँ से खेतों की तरफ, बाग की तरफ उसे साफ दिखाई दे रहा था, वहाँ से देखा। उसे कुछ किसान दिखाई दे रहे थे, कुछ किसान दिखाई दे रहे थे और हल्की सी धूप खेतों में सुनहरी दिखाई दे रही थी। बिशन अभी सोच ही रहा था कि गोली किसने और क्यों चलाई, तभी ये गोली की आवाज़ फिर से सुनाई दी। एकाएक बिशन को गोली चलने की आवाज़ आई और कारण समझ में आ गया। जब फसल पक जाती है तब गेहूं के खेतों में दाना चुगने ढेरों तीतर आ जाते हैं। शिकारी इसी बात को जानते हैं, इसी बात को जानते हैं, इसलिए वे सुबह सुबह ही तीतर मारने चले जाते हैं। पिछले साल भी शिकारियों ने इसी तरह बहुत से तीतर मारे थे। कुछ तीतर तो वे उठा ले गए, बाकी वहीं छोड़ गए। खेतों को खेतों को काटते समय किसानों को बहुत से तीतर जख्मी मिल जख्मी मिले। बिशन ने सोचा, कितना दुख पहुंचाने वाला काम करते हैं ये शिकारी। उसे समझ गया कि शिकारी तीतरों को पर गोली चला रहे हैं, इसलिए वह पेड़ों इसलिए वह पेड़ों के बीच से निकलकर खेतों के किनारे किनारे चलने लगा। वह चलते चलते सोच ही रहा था कि शिकारियों को सबक कैसे सिखाया जाए, लेकिन उन्हें सबक कैसे सिखाया जाए यह समझ में नहीं आ रहा था। तभी उसके पाँव के पास सर पर सरसराहट सी हुई। उसे देखा घायल तीतर गेहूं की जो गेहूं के बीज, गेहूं की फसल होती है, वहाँ बलियां लगी होती हैं साइडों पे, उनके बीच में फंस फंसा हुआ था। बलियों के बीच फंसा झटपटा रहा था। बिशन वहीं घुटनों के बल बैठ गया और उसने घायल तीतर को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन घबराया हुआ तीतर झटपटा खेत के अंदर अंदर चला गया। बिशन जानता था कि शिकारी बिशन जानता था कि शिकारी इस तीतर को ढूँढने ढूंढ नहीं पाएँगे और घायल घायल को यहीं तड़प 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 कर मर जाएगा। जो घायल है तीतर वो यहीं मर जाएगा। उसने अपना स्वेटर उतारा और मौका देख देख कर ही तीतर को स्वेटर में फंस गया। तीतर को जैसे स्वेटर से तीतर को पकड़ लिया। वैसे तो घबराहट के मारे वो पकड़ नहीं पा रहा था, लेकिन उसने अपना स्वेटर उतारा और स्वेटर से क्या करा, उसको पकड़ लिया। फिर उसने क्या किया, उसने उसे सीने से चिपका लिया और खेत में से निकलकर पहाड़ी की ओर भागने लगा। वह इतना तेज चल रहा था मानो उसके पैरों में पंख लग गए हों। कर्नल दत्ता के घर के रास्ते घर के रास्ते में एक तरफ़ गेहूँ के खेत थे और दूसरी तरफ़ कटीले तारों की बाट। बिशन वैसे तो कटीले तारों से होकर निकल सकता था, परंतु इस समय वह दोनों हाथों से तीतर को पकड़े हुए था। तीतर को संभालना बहुत ज़रूरी था, इसलिए वह खेतों के साथ साथ छिप कर चलने लगा ताकि शिकारी उसे देखना लगे। लेकिन बिशन किस पीछे से उसे लगा किसी ने आवाज़ लगाई है। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा और वह चुपचाप चलता रहा। पीछे से आवाज़ आई, रुकता है या नहीं? उस आदमी ने दोबारा चिल्लाकर कहा। तब तक बिशन कटीले तारों के पास आ गया था। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा, आगे बढ़ना मुश्किल लग रहा था, लेकिन फिर भी वह रुका नहीं और उसने कोई जवाब नहीं दिया और सीधा चलता रहा। तभी बिशन को भारी भरकम भरकम जूतों की आवाज़ सुनाई दी जो तेज़ी से उसके पास आ रही थी, पीछे से आ रही थी। शिकारी गुस्से में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था, मैं तुझे देख लूँगा, तू मेरा शिकार चुरा कर नहीं ले जा सकता। बिशन ने बिशन के लिए आगे निकल भागने का रास्ता नहीं था। अगर वह सड़क से जाता तो शिकारी को साफ दिखाई दे जाता, इसलिए उसने खेतों के छोटे रास्ते में जाना तय किया। खेतों से आगे के रास्ते में कांटेदार झाड़ियाँ थी। बिशन उसी रास्ते में घुटनों के बल चलने लगा। बहुत संभल कर चलने पर भी उसके हाथ पांव पर कांटों की बहुत सी खरोचें उभर आई। खरोचों से खून भी निकलने लगा। उसकी कमीज भी फट गई। वह जानता था कि कमीज फटने पर माँ डांटेगी, पर बिशन को इस बात का संतोष था कि वह तीतर की जान बचाने में कामयाब रहा। झाड़ी से बाहर आकर वह सोचने लगा कि कैसे पहाड़ी के कोने से फिसल कर नीचे पहुँच जाए, लेकिन उस कोने में घास बहुत ज़्यादा थी और ओस के कारण फिसलन भी। बिशन थक कर वहीं एक किनारे पर बैठ गया। अभी वह बैठा ही था कि उसे पांवों की आहट सुनाई दी। आहट सुनते ही वह उठकर दौड़ पड़ा। दौड़ते दौड़ते वह आधी आधी पहाड़ी पार कर चुका था। उसने कपड़े से पसीना पोंछा, पसीने से तरपर हो गया था। उसके जो कपड़े थे वो पसीने से भर गए थे और वो खुद भी पसीनों पसीन हो गया था।
और फार्म हाउस में खामोशी थी। जैसे वो सीन पहुँचा वहाँ पर तो फार्म हाउस में क्या थी? खामोशी थी। रसोई घर में प्रेशर कुकर की सीटी की आवाज़ आ रही थी। मुर्गियाँ भी अपने दबड़े में थी और गुलाब चंद सामने से बरामदा साफ कर रहा था। अचानक कर्नल साहब का कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा। वह किसी अजनबी को देखकर ही इस तरह से भौंकता है। बिशन समझ गया कि शिकारी इधर ही आ रहे हैं। उसने इधर उधर देखा ताकि तीतर को कहीं अच्छी तरह छिपा सके। एक एक और शेड के शेड के नीचे बहुत सारा कबाड़ पड़ा हुआ था। उसी में एक टूटी टोकरी बिशन को दिखाई दी। ये ठीक है, सोचते ही उसने तीतर को टोकरी में रखा और स्वेटर से ढक दिया। घायल तीतर घबराया हुआ था, इसलिए वह चुपचाप पड़ा रहा। तीतर को छुपने के बाद, तीतर को छुपाने के बाद बिशन ने सोचा कि अब बाहर चलकर देखना चाहिए, पर वह शिकारियों के सामने भी नहीं पड़ना चाहता था, इसलिए उसने छत पर चढ़कर बैठना ठीक समझा। बिना सीढ़ी के छत पर चढ़ना उसके लिए बहुत आसान काम था। वह अक्सर इस शेड की डलवा छत के सहारे ऊपर चढ़ जाता था। बिशन लकड़ी के खंभे पर बंदर की तरह छलांग लगाकर लटक जाता, लटक गया और ऊपर की ओर खिसकते खिसकते छत पर जा पहुँचा। खरपैल, जो छत की खरपैल होती है, उस पर छिपकर बैठ गया ताकि वह किसी को दिखाई ना दे। लेकिन वह स्वयं स्वयं सब कुछ देख रहा था। उसने देखा कि दो शिकारी इधर ही चले आ रहे हैं और उन्होंने, उन्हें देखकर कर्नल साहब का कुत्ता जोर जोर से भौंक रहा है। कर्नल के कर्नल ने कुत्ते को डांटा, चुप रहो, पर वह ना माना। पिछले दिनों पाँवों पर खड़े हो वह उछल कूद, उछल उछल कर भौंकने लगा। अब पीछे के जो पाँव हैं उसके सहारे खड़े होकर वह भौंकने लगा। वे दोनों शिकारी करीब आ गए तो कर्नल ने रोबदार आवाज से पूछा। अब कर्नल है तो उनकी आवाज तो रोबदार होगी। उन्होंने पूछा, हो तुम, कौन हो तुम, यहाँ किस लिए आए हो? तो उन्होंने बोला, शिकारियों ने, साहब हम शिकारी हैं, हर कर्नल साहब ने बोला, कौन हो तुम, यहाँ किस लिए आए हो? तो शिकारी ने बोला, साहब हम शिकारी हैं, हर साल यहाँ शिकार करने आते हैं। कर्नल साहब ने बोला, अच्छा तो तुम्ही लोगों की गोलियों की आवाज़ों की गूंज आ रही थी सुबह से? उन्होंने बोला, शिकारियों ने, जी हाँ, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूक है, सरपंच माधो सिंह ने हमें हमें जानते हैं। तो तुम हर साल तीतरों का शिकार करते हो? कर्नल साहब ने मजाक उड़ाते हुए बोला। उन्होंने बोला, शिकारी ने, जी हाँ, तीतर भी मार लेते हैं कभी कभी। अभी अभी एक लड़का हमारे शिकार तीतर को लेकर आपके यहाँ आ छिपा है, हम उसे ढूंढ रहे हैं।
कर्नल साहब ने बोला अच्छा तुम जो इतने सारे तीतर मारते हो, उसका क्या करते हो? कर्नल साहब ने पूछा। तो शिकारी ने बोला, सीधी सी बात है साहब, खाते हैं। दूसरे शिकारियों ने जवाब दिया। फिर कुछ रुक कर बोला, अब तो उस लड़के को ढूंढवा दीजिए साहब, वह इधर ही कहीं छुप गया है। कर्नल दत्ता ने अपनी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया, उनकी जो बात थी उन पर कोई ध्यान नहीं दिया और गुस्से में कहा, कैसे हो तुम लोग, हर साल आकर इतने तीतर मार डालते हो, कुछ कुछ को खा लेते हो, बाकी को घायल करके तड़पता हुआ छोड़ देते हो, छोड़ जाते हो। जब फसल कटनी होती है तो ढेरों मरे हुए तीतर मिलते हैं। कर्नल दत्ता की बात सुनकर वे दोनों घबरा गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कर्नल इस तरह से उन्हें डांटेंगे। कर्नल दत्ता ने उनकी, उन्हें इतना ही कहकर नहीं छोड़ा, आगे बोले, पक्षियों को मारने और उनसे ज़्यादा उन्हें घायल करके छोड़ जाने में तो कोई बहादुरी नहीं है। अब तुम दोनों यहाँ से जाते हो या नहीं? यहाँ तुम्हारा कोई तीतर वीतर नहीं है। अब जाते हो क्यों नहीं, क्यों खड़े हो यहाँ पर? बिशन बिशन जो था वो पीछे से सब देख रहा था। वे दोनों शिकारी बिना कुछ बोले मुड़े और वापस चले गए। कर्नल दत्ता ने गुलाब चंद से दवाई छिड़काव वाली मशीन लाने को कहा। तभी बिशन छप्पर से शेड से होता हुआ, जो छत की शेड है उससे होता हुआ नीचे कूद पड़ा। उसने तीतर को उठा लिया और घर में घुसते ही मालकिन को पुकारने लगा, बूजी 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 जल्दी आइए, यह बहुत जख्मी है, आकर इसे देखिए। बिशन की बात सुनकर कर्नल दत्ता भी अंदर आ पहुंचे और बोले, अच्छा तो तीतर चुराने वाला लड़का तू ही था। क्या करता बाबूजी, इसे बहुत चोट लगी है, अगर मैं ना लाता तो यह मर जाता। अब तू इसका क्या करेगा? कर्नल साहब ने बोला। तो बिशन बोलता है, इसे पालूंगा बाबूजी। बिशन ने कहा। कर्नल साहब मुस्कुरा दिए। उन्होंने घायल तीतर को देखा, उसका एक पंख टूट गया था, अब शायद ही वह उड़ सके। कर्नल साहब ने बोला, जाओ दवाई का बक्सा लेकर आओ। बिशन दौड़कर बक्सा लेकर आया। कर्नल दत्ता ने तीतर के पैरों का जख्म साफ किया, फिर दवाई लगाई, पंख को फैलाकर टेप लगा दिया ताकि वह ज़्यादा हिले डुले नहीं। फिर उन्होंने बिशन से कहा, बिशन, अगर तुम इसे गेंदे के पत्तों का रस दिन में दो या तीन बार पिलाओगे तो यह जल्दी ठीक हो जाएगा। तब तक बहू जी एक कटोरी में दलिया लेकर आई और तीतर को दलिया खिलाते हुए बोली, इसे रोज़ दलिया भी खिलाना बिशन, तीतर को दलिया बहुत पसंद होता है। तब तक वह बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा।
बिशन के पीछे पीछे ही घूमता रहेगा, कर्नल साहब ने हँसते हुए कहा। अच्छा बिशन, तुम जानते हो तीतर कैसे बोलता है? बहू जी ने पूछा। तो बिशन ने अपने हाथों को मुँह पर रखा और तीतर की आवाज़ निकाली, quack quack quack. Colonel Dutta ठहाका मारकर हंस पड़े। बहू जी भी मुँह पर पल्लू रखकर हंसने लगी। बिशन भी हंसता हुआ हिरण की तरह छलांगे लगाता तीतर के साथ वहाँ से वहाँ वहाँ से अपने घर की ओर चला दिया। देखा बच्चों, इसकी दिलेरी कैसी रही बिशन की दिलेरी? बात समझ में आ गया ना? अब हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। बच्चों, इसमें क्वेश्चन दिए हैं। जी हाँ, हमारे पास लाइसेंस वाली बंदूक है। सरपंच माधो सिंह भी हम, हमें जानते हैं। शिकारियों ने कर्नल साहब से क्या सोचकर ऐसे कहा होगा? क्या सोचकर उनसे अपनी जान बचाने के लिए और उन, उनसे बिशन को पकड़ने के लिए कहा। बिशन घायल तीतर को क्यों बचाना चाहता था? क्यों? क्योंकि उसका दिल पिघल गया था घायल तीतर को देखकर, क्योंकि वो दिल का साफ था। घायल तीतर को बचाने के लिए उसे किस तरह की परेशानियाँ हुई? देखो, उसे बहुत सारी परेशानी हुई। कांटेदार झाड़ियों से निकला तो उसकी खरोचें आई, उसके खरोचे आने से खून भी निकला, उसकी शर्ट भी फट गई, तो बहुत सारी परेशानियाँ आई। घायल तीतर अगर तुम्हें मिले तो तुम उसे पाल, पालते या अच्छा होने के बाद छोड़ देते, और क्यों? बच्चों, ये क्वेश्चन तो आपको खुद से करना है, ठीक है। फिर है भाषा की बात। इन वाक्यों में अपने शब्दों में लिखिए। सुबह की हल्की धूप में खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे। आप इस तरह से भी लिख सकते हो अपने शब्दों में। सुबह की हल्की धूप खेतों में खिल रही थी। दूसरा है वाक्य, वह इतना तेज चल चल रहा था मानो पंख लग गए हों। वह इतना तेज चल रहा था मानो पैरों में पंख लग गए हों। इसी तरह से कुछ आपको पैराग्राफ दिया है, इसमें आपको सही से करना है। तीतर स्वेटर में फंस गया तो भीषण उसे पकड़ लिया। ये पैराग्राफ पूरा बनाया हुआ है। इस तरह से आपको पॉइंट्स दिए हुए हैं, फाइव, इससे आपको पूरे करने हैं। जैसे मास्टर साहब ने अप्पाराव को अपने पास बुलाकर कहा, तुम कल घर आना। सेंटिला, तुम्हारा घर नागालैंड के किस शहर में है? सुधा ने अपनी बुआ से पूछा, पापा आपसे कितने बड़े हैं? मोहन को समझ में नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। विमल ने अपने अफसर को याद दिलाया कि उन्हें चार बजे बैठक में जाना है। इन वाक्यों को पूरा कीजिए। वह इतना धीरे चल रहा था मानो चींटी चल रही हो। रात में चमकते तारे ऐसे दिखाई देते हैं मानो आकाश में दूधिया चादर बिछा हो। तुम तो मंगल ग्रह के बारे में ऐसे बात कर रहे हो मानो तुम वहां के बादशाह हो।
या बात सीधा हो। दिल्ली चूहे को ऐसे ललचाई, बिल्ली चूहे को ऐसे, ऐसी ललचाई नज़रों से देख रही थी मानो अभी खा ही जाएगी उसे। तो ऐसे ही वाक्य बच्चों आपको कंप्लीट करने अपनी बुक में। आई होप कि आपको चैप्टर समझ आया होगा बिशन की दिलेरी। तो बच्चों आपको भी क्या करना है, आपको भी दिलेरी दिखानी है और अच्छे से काम लेना है सोच समझ के। Okay, take care, bye bye.